Friends, welcome back to way on science. और आज हम लोग डिस्कशन करेंगे भूक्षरण और भू संरक्षण के बारे में। बताते चले कि ये क्लास टेंथ का भूगोल है जो कि बीटीबीसी बुक से है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग अपना वीडियो शुरू करते हैं और इसको पढ़ के समझते हैं। देखिए क्या दिया हुआ है। मृदा को अपने स्थान से विविध क्रियाओं द्वारा स्थानांतरित होना भू-क्षरण कहलाता है। भूक्षरण हम लोग किसे कहेंगे? जो मृदा है, जैसे कि मृदा खेत में है तो अपने कोई विविध प्रकार का क्रिया हुआ, जैसे पानी आया या हवा से भी धूल उड़ता है, वर्षा का पानी से मृदा एक जगह से दूसरे स्थान पे चला गया या बाढ़ के कारण भी जाता है। तो जब मृदा स्थानांतरित हो गया एक जगह से दूसरे स्थान पे, वही भू-क्षरण कहलाता है। यह विविध प्राकृतिक कारकों जैसे गतिशील जल, मतलब तेज रफ्तार से पानी आया और ऊपरी सतह को बहा के ले गया, पवन, हवा से भी होता है, हिमानी और सामुद्रिक लहरों द्वारा एक प्रकार की जो है मृदा की चोरी है। मतलब इन सब विविध प्राकृतिक कारणों से भी जो मृदा का ऊपरी सतह जो एक जगह से दूसरे जगह स्थानांतरित होता है, एक तरह से मृदा का चोरी है। गुरुत्व बल के प्रभाव से भी पहाड़ी ढलानों पर मृदा नीचे की ओर स्खलित होती है। अब गुरुत्व गुरुत्व के कारण भी कह रहा है, जो पहाड़ी ढलान है, जैसे कि देखे होंगे कभी चाय का बागान एक ढलान पे होता है खेती, तो वहाँ पे क्या होता है, मृदा नीचे की ओर स्खलित होती है। पर्यावरणीय समस्याओं से जलवायु परिवर्तन, भूताप जैसी भयावह स्थिति पैदा होती है। अब पर्यावरण में जब समस्या हुआ तो जलवायु परिवर्तन हुआ, भूतापन जैसी भयावह स्थिति होती है, जिसके कारण क्या होता है, जिसकी वजह से अनावृष्टि या अतिवृष्टि पैदा होती है। अनावृष्टि से मृदा की नमी एवं सांस्तरिक संगठन का लोप हो जाता है और धीरे धीरे मृदा शुष्क होकर प्रकृति के अपरदन दत्तों द्वारा भूक्षरित कर लिए जाते हैं। तीव्र वर्षा से भी मृदा का कटाव होकर अवनालिका के माध्यम से किसी खड्ड या घाटी में जमा कर दिए जाते हैं। भारत में इस प्रकार से लगभग तेरह करोड़ हेक्टेयर भूमि का नुकसान हुआ है और ये निम्नीकृत हो गए हैं। इस निम्नीकृत भूमि का 28 प्रतिशत क्षेत्र वन के अंतर्गत तथा छप्पन प्रतिशत क्षेत्र जो है जल के अंतर्गत है। अब यहाँ पे देखिए दिया हुआ है भारत का बंजर भूमि 2005 में। यहाँ पे दिखाया गया है, देखिए 10 प्रतिशत जो है वायु द्वारा अपरदित क्षेत्र है, छः प्रतिशत जो है लवण व क्षारीय क्षेत्र है और 28 प्रतिशत जो है वनों द्वारा निम्नीकृत क्षेत्र है। बाकी छप्पन प्रतिशत जो है यहाँ पे दिया हुआ है जल द्वारा अपरदित क्षेत्र, सबसे ज़्यादा जल द्वारा अपरदन हुआ है भूमि का। आगे देखते हैं, शेष क्षेत्र या तो लवणीय और क्षारीय स्थिति में है या मानव क्रियाकलाप से निम्नीकृत हो गए हैं। वनोन्मूलन, अति पशुचारण, खनन, रसायनों का अत्यधिक उपयोग जैसी मानवीय अनुक्रिया भूमि निम्नीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। खनन के उपरांत उस समय को खाइयों एवं मलबों के साथ खुला छोड़ दिया जाता है। इसके कारण झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश जैसे राज्यों में भूमि निम्नीकरण हुआ है। उड़ीसा वनोन्मूलन के कारण भूमि निम्नीकरण का शिकार हुआ है। इसी प्रकार गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र जैसे राज्यों में अति पशुचरण ने भूमि के स्तर को कुप्रभावित किया है। पंजाब, हरियाणा, पश्चिम उत्तर प्रदेश में अधिक सिंचाई से भूमि का निम्नीकरण हुआ है। अति सिंचन से जलक्रांता वाटर लॉगिंग की समस्या पैदा होती है, जिसके कारण मृदा लवणीय और क्षारीय गुण बढ़ जाती है, जो भूमि के निम्नीकरण के लिए उत्तरदायित्व होती है। तब ज़्यादा सिंचाई से भी क्या होती है, मृदा लवणीय और क्षारीय गुण जो है बढ़ जाता है, जिससे भूमि का क्या हो जाता है, निम्नीकरण हो जाता है। इसका हम लोग छोटा सा उदाहरण देखते हैं कि घर में कभी जो गमला या पौधा है उसमें कभी-कभी ज़्यादा पानी दे देने से भी पौधा जो है सूख जाता है या धीरे-धीरे जो है वो गल जाता है। उसका उसका जो है कोशिकाओं में ज़्यादा पानी जमा होने के कारण कोशिका फट जाती है और पौधा एक बात सूख जाता है। तो पौधा में ज़्यादा सिंचाई या भूमि में वो भी सही नहीं है। आगे देखते हैं, खनिज आधारित उद्योगों में सीमेंट, मृदावर्तन, भू, मूर्ति निर्माण में चूना पत्थर, खड़िया, सेल खड़ी के पीसने से वायुमंडल में धूल विसर्जित होती है, जो धीरे धीरे भूमि पर परत के रूप में जम जाते हैं और मृदा के जल अवशोषण की क्षमता को कुप्रभावित करते हैं। उद्योग से निकलने वाले अपशिष्ट पदार्थ भूमि और जल दोनों को ही प्रदूषित करते हैं। यह अकाट्य सत्य है कि मानव के पंचानवे प्रतिशत से भी अधिक आवश्यकताओं की पूर्ति भूमि द्वारा होती है। जीवन की उत्पत्ति एवं विकास के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ मृदा से सुलभ होते हैं। यही हमारे पूर्वजों ने भी इस भूमि का उपयोग के संदर्भ में किए हैं और उनकी संतति के रूप में वर्तमान पीढ़ी भी लाभान्वित हो रही है। इतना ही नहीं, भावी पीढ़ी के लिए भी यह आधार स्तंभ बनी रहेगी। भोजन, वस्त्र, आवास जैसे अनिवार्य आवश्यकताओं की आपूर्ति के लिए अतिरिक्त मानव ने जो अपनी लिप्सा बढ़ाई है, उसे भूमि का निम्नीकरण होता है। साथ ही साथ इसे बढ़ावा देने वाले प्राकृतिक ता, ताकतों को भी बढ़ावा मिल रहा है। अतः भूमि निम्नीकरण आधुनिक मानव सभ्यता के लिए एक विकट समस्या है। इसका संरक्षण हमारे लिए चुनौती है, किंतु सृष्टि को को अक्षुण्ण रखना है तो चुनौती स्वीकार करते हुए संरक्षण पर ध्यान देना आवश्यक है। संरक्षण के विभिन्न तरीके हो सकते हैं जो मानवीय क्रियाकलापों द्वारा अनुप्रयोग में लाए जा सकते हैं। फसल चक्रण द्वारा मृदा के पोषणीय स्तर को बरकरार रखा जा सकता है। गेहूँ, कपास, मक्का, आलू आदि के लगातार उगाने से मृदा में ह्रास उत्पन्न होता है। इसे तिलहन दलहन पौधों की खेती के द्वारा पुनर्प्राप्त किया जा सकता है। इससे नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता है। मतलब कि पौधा में हम लोग, मिट्टी में हम लोग पोषक तत्व को बनाए रखने के लिए हम लोग फसलों का फसली चक्रण कर सकते हैं। जैसे कि एक ही पौधा या फसल को बार बार उगाने से पोषक तत्व का ह्रास होता है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं उसमें कि तिलहन दलहन पौधे के पुन मतलब कि पुनर्चक्रण करके खेती कर सकते हैं और उसमें जो दलहन पौधा उगाने से क्या होता है, पौधे में नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता है और इससे क्या होता है, पौधे में पोषक तत्वों की प्राप्ति होते रहती है। यहाँ पे देखिए गेहूँ, कपास, मक्का, आलू इत्यादि के लगातार उगाने से मृदा में ह्रास होता है। तो इसमें हम लोग तिलहन और दलहन खेती को पुनः से मतलब बोकर इसमें पोषक तत्वों को पुनः नाइट्रोजन का जिससे स्थिरीकरण होगा उससे प्राप्त कर सकते हैं। इससे नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता है। पहाड़ी क्षेत्रों में समुच्च जुताई द्वारा मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। मृदा की सतत गुणवत्ता बनी रहे, इसके लिए वर्षा वर्षा का जल संचयन, भूपृष्ठीय जल का संरक्षण, भूगति, भूमिगत जल की आपूर्ति का प्रबंधन आवश्यक है। आधुनिक सिंचाई पद्धतियों को अपनाकर मृदा एवं जल दोनों को संरक्षण किया जा सकता है। पवन अपरदन वाले क्षेत्रों में पट्टिका कृषि स्ट्रिप फार्मिंग श्रेयस्कर है, जो फसलों के बीच घास की पट्टियाँ विकसित करने पर आधारित है। रसायन का उचित उपयोग कर मृदा का संरक्षण किया जा सकता है। रसायनों के सतत उपयोग से मृदा में पोषक तत्वों की कमी होने लगती है। ये पोषक तत्व जल, वायु, केचुआ एवं अन्य सूक्ष्म जीव हो सकते हैं। एडीन नाम का रसायन मेढक के प्रजनन पर रोक लगाता है, फलतः कीटों की संख्या को बढ़ा देता है। अतः रसायनों की जगह प्राकृतिक खाद का प्रयोग किया जाए। रासायनिक रासायनिक उर्वरक की जगह जैविक खाद का उपयोग मृदा के संरक्षण में सहायक है। संभव हो तो जैव कीटनाशी का प्रयोग किया जाए, जिसमें फसल की सुरक्षा के साथ साथ संख्या सीमित हो जाती है। वृक्षारोपण मृदा संरक्षण की सबसे बड़ी शर्त है। जितना हम लोग वृक्ष लगाएँगे, मृदा का संरक्षण होगा, क्योंकि वृक्ष जो है अपनी जड़ों से मिट्टी को जकड़ के रखता है और पौधा भी जीवित रहता है और मिट्टी वहीं पे रहता है, अपनी जड़ों से वहाँ पे मिट्टी का कटाव को रोकता है। ये एक बहुत मृदा संरक्षण के लिए बहुत बड़ा वृक्षारोपण योगदान देता है, जिससे सबसे बड़ी शर्त है क्या है? वृक्षारोपण मृदा संरक्षण की बड़ी शर्त है, जिससे मृदा संरक्षण को बाधा पहुँचती है। और इसके पत्तियों से प्राप्त ह्यूमस मृदा को गुणवत्ता बढ़ाने में सहायता होती है। और जब जब जहाँ कोई पेड़ होता है तो उसके जो पत्ती हैं भूमि पे गिरते हैं, वो सड़ गल के मिट्टी में मिलते हैं तो उससे जो प्राप्त होता है ह्यूमस मृदा के गुणवत्ता को बढ़ाने में सहायक होता है। उपरोक्त क्रम या उपक्रम द्वारा मृदा संरक्षण का कार्य किया जा सकता है।
अब हम लोग मृदा संरक्षण का इसमें इस तरह से दिया हुआ है, उससे मृदा संरक्षण का कार्य कर सकते हैं। नेक्स्ट है हम लोग का अभ्यास और प्रश्न। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको हम लोग कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑब्जेक्टिव दिया हुआ है, इसको हम लोग अभ्यास प्रश्न है, इसको हम लोग वस्तुनिष्ठ प्रश्न में कर लेते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन दिया हुआ है कि पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? तो यहाँ पे निम्नीकरण का मुख्य कारण जो है अधिक सिंचाई है। दूसरा दिया हुआ है सोपान कृषि किस राज्य में प्रचलित है? तो यह जो है उत्तराखंड में प्रचलित है। आगे है तीसरा, मरुस्थलीय मृदा का विस्तार निम्न में कहाँ है? तो यह जो है राजस्थान में है। नेक्स्ट देखते हैं, मेढक के प्रजनन को नष्ट करने वाला रसायन कौन है? तो ये जो है एडीन नाम का रसायन है। जो पचमा है, काली मृदा का दूसरा नाम क्या है? तो इसका जो नाम है पर्वतीय मृदा है। और ये लघुत्तरीय प्रश्न इसमें दिया हुआ है और दीर्घोत्तरीय, जो कि हम लोग प्रश्न उत्तर का नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जल संसाधन के बारे में पढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो वीडियो में। तब तक चैप्टर को पढ़िए, एंजॉय करिए और अच्छे से समझिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thanks for watching.